What's up everyone, welcome back to the channel. इस साल का इकोनॉमिक्स का ये लास्ट वीडियो होने वाला है और इसमें हम कवर करने वाले हैं complete Indian eco one shot for revision. कल आप एग्जाम से पहले भी देख जाना, अभी रात को तो वैसे ही बहुत लेट आएगा, 12 बजे के आसपास आएगा क्योंकि मैं बनाना ही पौने ग्यारह बजे शुरू कर रहा हूँ। तो कोई बात नहीं, मुझे पता है आप सब इसका वेट कर रहे होगे और कल सुबह भी आप लोग रिवीजन करोगे तो ये आपको काफ़ी हेल्प करेगा। चलिए जल्दी से शुरू करते हैं और indian eco का एक छोटा सा क्विक रिवीजन देते हैं जो कि एक घंटे में मुश्किल से हो जाएगा। चलिए let's begin. तो गाइस शुरू करते हैं हम लोग सबसे पहले chapter number one, Indian economy on the eve of independence से। तो Indian economy on the eve of independence में सबसे पहले जो सबसे मेजर पॉइंट है वो यही है कॉलोनियल एक्सप्लॉइटेशन। कॉलोनियल एक्सप्लॉइटेशन का क्या मतलब है? कॉलोनियल एक्सप्लॉइटेशन का मतलब कि ब्रिटिशर्स ने किस तरीके से हमें इंपैक्ट करा था। तो ब्रिटिशर्स ने हमारे तीन सेक्टर डिस्ट्रॉय करे थे। सबसे पहला एग्रीकल्चर सेक्टर, दूसरा इंडस्ट्री सेक्टर, तीसरा इंटरनेशनल ट्रेड या foreign trade. Agriculture sector destroy करने के लिए वो तीन चीजें लेके आए थे मेनली। सबसे पहले जो आपको लिखना है वो है लैंड सेटलमेंट सिस्टम या जमींदारी सिस्टम। इस सिस्टम के अंदर ब्रिटिशर्स ने, याद करो क्या करा था, तीन बॉडी बना दी थी, ट्रायंगुलर रिलेशनशिप बना दिया था। सबसे ऊपर गवर्नमेंट, ब्रिटिश गवर्नमेंट, जो कि ये बोलते थे जमींदार्स को कि तुम हमें एक फिक्स्ड अमाउंट दो और टीनेंट से जितना मर्जी पैसा निकलवाओ, जितना मर्जी काम करवाओ। टीनेंट वो होते थे जिनके पास अपनी जमीनें नहीं होती थी, वो इनके लिए काम करते थे। तो तीन बॉडीज हो गई हमारे पास। सबसे पहले गवर्नमेंट, गवर्नमेंट रेंट लेता था किससे? जमींदार से। जमींदार काम करवाते थे किससे? टीनेंट से, उनको बुरे तरीके से एक्सप्लॉइट करते थे। दूसरा कमर्शियलाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर, यानी कि हमारे एग्रीकल्चर को शिफ्ट कर दिया from food crop to cash crop. हम तो सबसिस्टेंस थे, अपने लिए कमाते थे, अपने लिए बनाते थे, लेकिन शिफ्ट करा गया, उन्होंने कहा ऐसी फसल उगाओ जिसमें पैसा कमाया जाए, फूड क्रॉप से कैश क्रॉप। प्रोडक्टिविटी बहुत खराब थी क्योंकि इन्वेस्टमेंट होती नहीं थी लैंड के ऊपर। We were mainly dependent on rainfall हमारी अच्छी प्रोडक्शन के लिए, बट कुछ नहीं हो पाता था। इंडस्ट्रियल सेक्टर कैसे खत्म करा उन्होंने हमारा? सिस्टमैटिक डी इंडस्ट्रियलाइजेशन। हमारी हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज जो थी वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर थी, हमारी हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री को ख़त्म कर दिया उन्होंने किस तरीके से? अपनी टैरिफ पॉलिसी से। यानी उन्होंने हैवी एक्सपोर्ट ड्यूटी लगा दी हैंडीक्राफ्ट पे और ड्यूटी फ्री करे वहां से मशीन मेड गुड्स, अपने मशीन मेड गुड्स, तो उनसे कंपटीशन मिलता था। इंडिया की जो इंडस्ट्रीज थी वो खत्म होती चली गई। इंटरनेशनल ट्रेड में भी मेनली यही है, जो डिस्क्रिमिनेटरी टैरिफ पॉलिसी लेके आए, यहाँ से फ्री में रॉ मटेरियल लेके जाते थे, वहां से फ्री में मशीन मेड गुड्स लेके आते थे, लेकिन अगर हमें अपने हैंडीक्राफ्ट से एक्सपोर्ट करने हैं तो हमें रोक दिया जाता था। ये आपको मेनली इसके अंदर लिख के आना है, ठीक है जी। अब हम अगर हम आगे चलें तो इंडियन इकोनॉमी के क्या-क्या फीचर्स थे इंडिपेंडेंट के टाइम पे, इंडिपेंडेंस के टाइम पे। स्टेगनेंट इकोनॉमी थी। स्टेगनेंट इकोनॉमी कौन सी होती है? एक ऐसा इकोनॉमी जिसके अंदर या तो ग्रोथ ही नहीं होता या बहुत स्लो ग्रोथ होता है। बैकवर्ड इकोनॉमी थी। बैकवर्ड का क्या मतलब होता है? बैकवर्ड का मतलब बिल्कुल पिछड़ी हुई इकोनॉमी थी जिसमें हम कुछ भी ग्रोथ नहीं देख रहे थे। एग्रीकल्चर हमारा बैकवर्ड था, एग्रेरियन देश था तब भी बैकवर्ड था। इंडस्ट्री भी बैकवर्ड थी, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्कुल खत्म था। सेमी फ्यूडल इकोनॉमी थे हम। सेमी फ्यूडल इकोनॉमी का मतलब ब्रिटिशर्स हमारे एक तरीके से रूल कर रहे थे और हम लोग सिर्फ उनकी कॉलोनी की तरह से रिएक्ट कर रहे थे। रैम्पेंट पॉवर्टी, बहुत ज़्यादा गरीबी थी और हैवी डिपेंडेंस थी इंपोर्ट्स के ऊपर। हमारे देश में कुछ भी नहीं था, हम लोग बहुत ज़्यादा डिपेंडेंस थे किस चीज़ के ऊपर, इंपोर्ट्स के ऊपर। इसके बाद बच्चों अगर हम बात करें agriculture sector on the eve of independence, तो एग्रीकल्चर सेक्टर के बारे में हम चीज़ें डिस्कस कर चुके हैं। हाई डिग्री ऑफ अनसर्टेनिटी, हम हैवीली डिपेंडेंट थे रेनफॉल के ऊपर। सबसिस्टेंस फार्मिंग चलती थी, यानी बस अपने लिए फसल उगा लेते थे, हम पैसा कमाना जानते नहीं थे। हमारे जो लैंड होल्डिंग्स थे वो काफ़ी स्मॉल, छोटे छोटे और बिखरे हुए थे। गल्फ था, यानी फाइट थी किस किस के बीच में, टिलर्स और ऑनर्स के बीच में। Then जमींदारी सिस्टम चलता था, प्रोडक्शन प्रोडक्टिविटी दोनों ही लो थे, ठीक है। इसके बाद अगर हम देखें कि किस तरीके से हमारा इंडस्ट्रियल सेक्टर उन्होंने ख़त्म करा, तो सबसे पहले हमारे जो हैंडीक्राफ्ट्स थे उनको डिस्ट्रॉय करा। दूसरा, मॉडर्न इंडस्ट्री में ना के बराबर ग्रोथ थी। सबसे पहले हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री को कैसे ख़त्म करा, देखो डिस्क्रिमिनेटरी टैरिफ पॉलिसी ले आए। टैरिफ का मतलब टैक्सेस है ना, ऐसे टैक्सेस लगाए यहाँ से ड्यूटी फ्री एक्सपोर्ट होगा रॉ मटेरियल, लेकिन इंपोर्ट क्या होंगी वहां से, machine made goods duty free. Competition मिलने लगा हमें मशीन मेड गुड्स से, डिमांड चेंज हो गई, लोगों का पैटर्न बदल गया और रेलवेज हमें देखने को मिला, जिससे वो ट्रांसपोर्टेशन बड़ी आसानी से कर पाते थे और हमारी इंडस्ट्रीज खत्म होती चली गई। इसके बाद अगर हम बात करें फॉरेन ट्रेड की बच्चों, तो हम एक्सपोर्टर बन गए थे प्राइमरी प्रोडक्ट्स के, इंपोर्टर बन गए थे फिनिश गुड्स के, very important for one mark. Monopoly control हो गया था किसका, इंडिया के फॉरेन ट्रेड का, किसकी तरफ, ब्रिटेन की तरफ। सरप्लस ट्रेड हुआ लेकिन उसने बेनिफिट करा सिर्फ और सिर्फ ब्रिटिशर्स को। इसके बाद अगर हम डेमोग्राफिक प्रोफाइल की बात करें, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसको आप फटाफट से देख लेना एक बार कि क्या-क्या इसके अंदर चीज़ें आती हैं। Number one, birth rate, death rate दोनों बहुत हाई थे। मेडिकल फैसिलिटीज़ हमारे पास अच्छी नहीं थी। Infant mortality rate, number of deaths जो बच्चों की हो जाती है एक साल से कम, वो भी बहुत हाई था। लिटरेसी रेट, पढ़ाई लिखाई बहुत कम थी, ना के बराबर, लिटरेसी रेट काफ़ी लो था। लाइफ एक्सपेक्टेंसी भी बहुत कम थी, ठीक है, ये हम डेमोग्राफिक प्रोफाइल में लिख के आ सकते हैं। ऑक्यूपेशन की बात करें बच्चों तो agriculture main source of occupation था। इंडस्ट्री एक इनसिग्निफिकेंट सोर्स था, मतलब ना के बराबर लोग हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री में थे और बैलेंस ग्रोथ नहीं थी बिल्कुल भी, ग्रोथ अनबैलेंस थी। इंफ्रास्ट्रक्चर ये सब डेवलप तो हुआ, लेकिन इस सबने सिर्फ और सिर्फ ब्रिटिशर्स को बेनिफिट दिया, हमें कोई बेनिफिट नहीं मिला। रेलवे उन्होंने अपने ट्रांसपोर्टेशन के लिए बनाया था, पोर्ट्स एक्सपोर्ट करने के लिए बनाए थे, पोस्ट और टेलीग्राफ उन्होंने अपनी एडमिनिस्ट्रेशन एफिशिएंसी के लिए बनाए थे, रोड्स रॉ मटेरियल ट्रांसपोर्ट करने के लिए। मैच the following में आ सकता है, अच्छे से इसको देख लेना एक बार कि रेलवे क्यों बना था, ये सब क्यों हुए थे। सेकंड चैप्टर की बात करें बच्चों तो सबसे पहले हमारे पास आता है इकोनॉमिक प्लानिंग। इकोनॉमिक प्लानिंग का मतलब होता है कोई भी देश जब आज़ाद होता है तो सबसे पहले उसको अपनी पॉलिसीज बनानी पड़ती हैं। उस पॉलिसी को बनाने को हम इकोनॉमिक प्लानिंग बोलते हैं। और उस पॉलिसी मेकिंग के लिए इंडिया में एक बॉडी सेटअप करी गई जिसको बोला गया प्लानिंग कमीशन। कब सेटअप हुआ था? 1950 में, और हमारा फर्स्ट फाइव ईयर प्लान आया था 1951 में, ठीक है, ये याद रखेंगे। A system under which central authority set a number of targets and specify programs and policies to achieve those targets. हमारे देश में प्लानिंग कमीशन सेटअप इन 1950। फेब 2015 में रिप्लेस हो गया ये नीति आयोग के नाम से। अब इसे नीति आयोग के नाम से जाना जाता है। और नीति की फुल फॉर्म क्या होती है? National Institute for Transforming India.
सेंट्रल इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स आपके पास तीन प्रकार की होती हैं, what to produce, how to produce, for whom to produce, बस नाम नाम आपको पता होना चाहिए। इस अब इकोनॉमिक सिस्टम्स की बात करें तो तीन प्रकार की इकोनॉमीज हो सकती हैं बच्चों हमारे आसपास। एक ऐसी इकोनॉमी होती है जिसके अंदर सारा का सारा रोल सिर्फ और सिर्फ प्राइवेट सेक्टर का होता है, जिसको हम कैपिटलिस्ट बोलते हैं, उनका मकसद पैसा कमाना रहता है। एक ऐसी इकोनॉमी होती है जिसके अंदर सारा का सारा रोल सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट का होता है, जिसमें सोशल वेलफेयर ज़्यादा ऊपर होता है, सोशलिस्ट। दोनों का मिक्सचर हो तो मिक्स्ड। इंडिया हमारे पास मिक्स्ड इकोनॉमी कहलाती है। ऑब्जेक्टिव्स ऑफ प्लानिंग, प्लानिंग क्यों करी गई थी, वेरी इंपॉर्टेंट। चार ऑब्जेक्टिव्स हैं, जी ई एम एस। जी का मतलब GDP growth, E equity, M modernisation, S self reliance. ठीक है, जीडीपी ग्रोथ सबसे पहले इकोनॉमी ग्रो होनी चाहिए। इक्विटी यानी कि इसका मतलब क्या है, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज होना चाहिए। मॉडर्नाइजेशन, नई नई टेक्नोलॉजी, नई नई टेक्निक्स यूज होनी चाहिए। सेल्फ सफिशिएंसी, हम खुद तो कमाएं कमाएं और बाहर भी एक्सपोर्ट करें ताकि हम बाहर से भी कमा पाएं। This is self reliance, आत्मनिर्भर बने। अब आगे चलते हैं। इसके बाद हमारे पास आता है कुछ शॉर्ट पीरियड गोल्स और कुछ long period goals. Short period goals जो जिनको हम प्लान्स बोलते हैं और लॉन्ग पीरियड जिनको हम प्लानिंग बोलते हैं। क्या क्या फीचर्स थे इकोनॉमिक प्लानिंग के अंडर टिल 1991? 1991 तक कुछ फीचर्स हमारी इकोनॉमी के याद रखना। ज़्यादा फोकस पब्लिक सेक्टर के ऊपर था, पब्लिक सेक्टर यानी मेजर रोल निभा रहा था। प्राइवेट सेक्टर बहुत रेगुलेटेड था, काफ़ी रूल्स और रेगुलेशंस थे, हर चीज़ के लिए लाइसेंस लेने पड़ते थे, ये सब प्रॉब्लम्स थी। स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज को प्रोटेक्ट किया जा रहा था, उनके लिए रिजर्वेशंस करे गए थे अलग अलग ताकि फॉरेन कॉम्पिटिशन ना मिल पाए। सेविंग और इन्वेस्टमेंट पे काफ़ी ध्यान दिया गया, फॉरेन कॉम्पिटिशन ना आए इसीलिए रिजर्वेशंस रखी गई थी और बाहर से इन्वेस्टमेंट रोकी गई थी। इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन पे फोकस किया जा रहा था और फॉरेन कैपिटल पे रेस्ट्रिक्शंस था, ये मैंने आपको सब बता दिया। इसके बाद हम कितनी चीज़ों पे सक्सेसफुल रहे, बहुत सारी चीज़ों पे, जैसे नेशनल इनकम बढ़ी थी, पर कैपिटा इनकम बढ़ी थी, सेविंग इन्वेस्टमेंट बढ़ी थी, ग्रोथ हुआ, डाइवर्सिफिकेशन हुआ, ये कुछ चार पांच पॉइंट्स आप लिख सकते हो, ये जो सक्सेस थे, ठीक है। लेकिन कुछ फेलियर्स भी थे सर। क्या क्या फेलियर्स थे? जैसे गरीबी वहीं की वहीं थी, महंगाई वहीं की वहीं थी, बेरोजगारी वहीं की वहीं थी, इकोनॉमिक और सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था और काफ़ी स्क्यूड डिस्ट्रीब्यूशन था। ये लाइन जरूर लिख के आना, skewed distribution of income and wealth. Next is क्या बेसिक गोल्स थे, ये हमने डिस्कस कर लिया, growth, modernisation, equity, self reliance, चार बेसिक गोल्स थे। उसके बाद 1950 से 1990 के बीच में एग्रीकल्चर का क्या हाल था, देखो एग्रीकल्चर के फीचर्स क्या थे, प्रोडक्टिविटी लो थी, ना के बराबर प्रोडक्टिविटी थी, डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट, रिक्वायरमेंट से ज़्यादा लोग काम कर रहे थे हमारे एग्रीकल्चर में, डिपेंडेंस थी काफ़ी ज़्यादा रेनफॉल के ऊपर, एग्रीकल्चर सबसिस्टेंस था यानी कि बस सिर्फ और सिर्फ अपने लिए ही बनाते थे, बाकी और कोई पर्पज़ नहीं था। टेक्नोलॉजी आउटडेटेड थी, पुरानी टेक्नोलॉजी थी, इसके ऊपर कोई खर्चा नहीं किया गया था। लैंडलॉर्ड टीनेंट में आपस में कॉन्फ्लिक्ट्स थे, लड़ाई झगड़े बहुत ज़्यादा थे। एग्रीकल्चर क्यों इंपॉर्टेंट था हमारे देश के लिए? इनफैक्ट है क्योंकि हम एक एग्रेरियन कंट्री है, तो जीडीपी में कंट्रीब्यूशन होना चाहिए एग्रीकल्चर का अच्छा, क्योंकि ज़्यादातर लोग एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट है। एम्प्लॉयमेंट का सोर्स है बहुत सारी जनसंख्या के लिए, रॉ मटेरियल देता है कई जगह पे, इंटरनेशनल ट्रेड में कंट्रीब्यूट करता है और इंडस्ट्रियल गुड्स की डिमांड भी यहीं से पूरी होती है। प्रॉब्लम्स क्या आ रही हैं?
पानी की व्यवस्था नहीं है, पैसे की समस्या है, जो ज़मीन है वो बहुत छोटी छोटी थी, स्मॉल एंड स्कैटर्ड। उसके बाद मार्केटिंग सिस्टम नहीं था और ज़मींदार्स और टीनेंट्स में तो लड़ाई झगड़े थे ही थे। ये स्क्रीनशॉट लो, अच्छा है, ये फीचर्स, इंपॉर्टेंस और प्रॉब्लम एक ही जगह लिखी हुई है। नेक्स्ट क्या आ रहा है बच्चों, एक एग्रीकल्चर में बहुत बड़े बड़े रिफॉर्म्स आए थे। लैंड रिफॉर्म्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपके एग्जाम में आने चाहिए। आप जब भी देख रहे हो, आज देख रहे हो तो कल आने चाहिए, कल देख रहे हो तो आज ही आने चाहिए। लैंड रिफॉर्म्स आर इंपॉर्टेंट. क्या क्या हुआ था देखो, इंटरमीडियरीज खत्म करे गए, जमींदारी सिस्टम खत्म करा गया तो इंटरमीडियरी खत्म करे, रेंट रेगुलेट कर दिया, रेंट कर दिया कि जो मैक्सिमम रेंट हो सकता है it should not be more than one third of the value of the crops. Holdings को कंसोलिडेट कर दिया गया था, यानी जो आपकी ज़मीन बिखरी हुई थी उसको एक साथ लाया गया। Ceilings on land holdings, maximum land पे भी सीलिंग लगाई गई थी कि एक इंसान कितनी रख सकता है। टेक्निकल में टेक्नोलॉजी चेंज हुई थी, जैसे नॉर्मल सीड से एच वाई वी सीड्स, इसको हम ग्रीन रेवोल्यूशन भी बोलते हैं, 1966 में आया, जिसमें कि नॉर्मल सीड हटा के H why we seeds use करे गए। Use of chemical fertilizers, insecticides, pesticides और अच्छी फार्म मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस यूज करी गई। जनरल रिफॉर्म्स में पानी की व्यवस्था बेटर करी गई, क्रेडिट की व्यवस्था करी गई, यानी पैसा अलग अलग बैंक्स बनाए गए, रेगुलेटेड मार्केट्स बनाई गई, यानी मार्केट्स में रूल्स और रेगुलेशंस, और एमएसपी प्राइस सपोर्ट पॉलिसी, ठीक है। इसके बाद ग्रीन रेवोल्यूशन की बात करें तो नॉर्मल सीड्स छोड़ के जब हमने H Y we seeds use करे, हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स, उसको क्या बोला गया, ग्रीन रेवोल्यूशन। ग्रीन रेवोल्यूशन हमारे देश में एक बहुत बड़ा रेवोल्यूशन था जिससे हम काफ़ी सरप्लस जनरेट कर पाए और बाहर एक्सपोर्ट करने लगे हमारे प्रोड्यूस को, ठीक है। नीड क्यों थी? क्योंकि हम लोग मानसून पे डिपेंडेंट थे और हमें बहुत सारे शॉर्टेज की प्रॉब्लम्स आती थी, बट ग्रीन रेवोल्यूशन ने वो सब सॉर्ट कर दिया। इससे प्रोडक्टिविटी भी लो थी हमारे देश में, तो इसने काफ़ी बेनिफिट किया था। ग्रीन रेवोल्यूशन के काफ़ी इंपैक्ट हुए, हम लोग के पास काफ़ी ज़्यादा स्टॉक हो गया जिससे हम बाहर भी एक्सपोर्ट कर सकते थे, सरप्लस में हम लोग आ गए थे। लो इनकम लेवल ग्रुप जिनका काफ़ी ज़्यादा खर्चा होता था खाने के ऊपर, उनको चीज़ें सस्ती मिलने लगी थी क्योंकि बाजार में इतना सरप्लस था कि सामान सस्ता करना पड़ा। उसके बाद केमिकल फर्टिलाइजर्स ने फेलोइंग की नीड खत्म कर दी थी। फेलोइंग क्या होता है, जब आप फसल उगाते हो उसको काटने के बाद ज़मीन को कुछ टाइम के लिए बंजर छोड़ना पड़ता है, बैरन छोड़ना पड़ता है, उसकी ज़रूरत नहीं थी अब, उसको फेलोइंग बोलते हैं। फार्मर का आउटलुक चेंज करा, बिहेवियर चेंज करा कि हाँ अब फार्मिंग से भी हम पैसा कमा सकते हैं। इसके बाद क्या आता है गाइस, रिस्क क्या क्या थे ग्रीन रेवोल्यूशन में? एक तो पेस्ट अटैक, कीड़े बहुत ज़्यादा लगते थे, और इनकम इनइक्वालिटीज। इनकम इनइक्वालिटीज क्यों? क्योंकि ये सिर्फ रिच फार्मर्स अफोर्ड कर सकते थे, सब अफोर्ड कर नहीं सकते थे। तो जो रिच है उसके पास और फसल हो रही है, जो गरीब है वो बेचारा कुछ कर ही नहीं पा रहा, ये इसमें प्रॉब्लम थी। लिमिटेशंस क्या रहे हैं? एक लिमिटेशन तो यही रहा है कि सिर्फ और सिर्फ फूड ग्रेन पे रेस्ट्रिक्टेड रहा है, सिर्फ वीट राइस पे रहा। दूसरा, सिर्फ रिच फार्मर्स को बेनिफिट करा। तीसरा क्या होता है, पानी बहुत ज़्यादा चाहिए होता है। चौथा, आ, कुछ लिमिटेड रीजन्स तक ही ये स्प्रेड था, पूरे भारत में इसका इंपैक्ट देखने को नहीं मिला।
इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट की बात करें बेटा जी तो इंडस्ट्रीज की बात कर रहा है। हमारे देश में फीचर्स क्या थे? पब्लिक एंटरप्राइज मेजर रोल निभा रही थी, यानी कि गवर्नमेंट की पीएसयूज। इंडस्ट्रियलाइजेशन का फोकस इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन पे था, यानी हम इंपोर्ट नहीं कर रहे थे, बस अपने देश में बनाने की कोशिश कर रहे थे। डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज को प्रोटेक्ट किया जा रहा था फॉरेन कॉम्पिटिशन से। इसके बाद अगर हम बात करें पब्लिक सेक्टर का क्या रोल था, क्यों पब्लिक सेक्टर लीडिंग रोल निभा रहा था? नंबर वन, कैपिटल नहीं था प्राइवेट सेक्टर के पास, ये कारण था। इंसेंटिव नहीं था उनके लिए, यानी उनको कोई प्रॉफिट्स नहीं हो रहे थे, ये कारण था। तीसरा, सोशल वेलफेयर चाहिए था वो। इंडस्ट्री में सबसे बड़ा जो रिफॉर्म आया, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम में आ सकता है, 1956 आईपीआर। आईपीआर 1956 दूसरा आईपीआर है, याद रखना। पहला कब आया था? 1948। आईपीआर 1956 एक क्लियर और लाउड डिक्लेरेशन था by the government of India कि हम लोग लीडिंग रोल निभाएंगे in the industrial development of the nation. हम लोग ही लीडिंग रोल निभाएंगे, प्राइवेट सेक्टर नहीं करेगा। इसके लिए इंडस्ट्रीज को तीन शेड्यूल्स में बांटा गया। शेड्यूल ए जिसमें 17 इंडस्ट्रीज रखी गई, सारी की सारी फॉर गवर्नमेंट। शेड्यूल बी जिसके अंदर 12 इंडस्ट्रीज रखी गई, जिसमें दोनों मिलकर रोल निभाएंगे लेकिन लीडिंग रोल गवर्नमेंट का होगा। शेड्यूल सी जिसमें बची हुई इंडस्ट्रीज वो सब प्राइवेट सेक्टर को दे दी गई। ये आपको आईपीआर 1956 में लिख के आना है। इसके बाद बच्चों लाइसेंसिंग। लाइसेंसिंग में सिंपल है, परमिशन चाहिए सरकार से तीन चीज़ों के लिए, इंडस्ट्री सेटअप के लिए, एक्सपेंशन के लिए, डाइवर्सिफिकेशन के लिए। उसके बाद नेक्स्ट क्या आ रहा है हमारे पास? Next is small scale industries. ऐसी इंडस्ट्रीज जिसमें इन्वेस्टमेंट एक करोड़ से ऊपर नहीं जानी चाहिए। और स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे देश के लिए क्योंकि प्रोडक्शन बढ़ाती है, एक्सपोर्ट बढ़ाती है, एम्प्लॉयमेंट बढ़ाती है। ज़्यादातर लोग हमारे देश में स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज में ही काम करते हैं। इसके बाद बेटा फॉरेन ट्रेड। फॉरेन ट्रेड की अगर हम बात करें तो हम लोग एक्सपोर्टर थे किस चीज़ के? रॉ मटेरियल के, और इंपोर्टर थे किस चीज़ के? फिनिश गुड्स से, ब्रिटिशर्स के टाइम पे। अभी फॉरेन ट्रेड की अगर हम बात करें तो लिखा है percentage share in agricultural export. जो एग्रीकल्चरल एक्सपोर्ट हम करते थे वो कंपैरेटिवली थोड़ा सा कम हुआ था। क्यों कम हुआ था? क्योंकि हमारे देश में डिमांड बहुत बढ़ने लगी थी। Decline in percentage share of conventional items, वो भी थोड़ी सी कम हो गई थी जो कन्वेंशनल हम एक्सपोर्ट्स करते थे। और मैन्युफैक्चर्ड गुड्स बढ़ने लगे थे, मैन्युफैक्चरिंग ज़्यादा होने लगी थी, ज़्यादा बाहर जाने लगे थे मैन्युफैक्चर्ड गुड्स। ट्रेड पॉलिसी जिसको हम इनवर्ड लुकिंग ट्रेड स्ट्रैटेजी भी बोलते हैं, इसको हम इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन भी बोलते हैं। इसका क्या मतलब था कि हम सेल्फ रिलायंट बने, जो हमारा गोल था। सेल्फ रिलायंस एक गोल था या नहीं था कि हम आत्मनिर्भर बने, हम किसी भी चीज़ के लिए बाहर वालों पे डिपेंडेंट ना हो। तो हम इंपोर्ट को सब्सटीट्यूट करेंगे किस चीज़ से? डोमेस्टिक प्रोडक्शन से। हम कुछ भी बाहर से इंपोर्ट नहीं करेंगे, जो भी इंपोर्ट करते हैं अपने देश में बनाएंगे। इसको क्या बोलते थे? Import substitution. इसके क्या गुड इंपैक्ट्स आए? डाइवर्सिफिकेशन देखने को मिला, इन्वेस्टमेंट काफ़ी ज़्यादा लोगों ने करी, फायदा मिला। बैड इंपैक्ट्स क्या आए कि इनएफिशिएंट पब्लिक मोनोपोलीज बन गई, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स ऐसी ऐसी डेवलप हो गई जो कुछ काम ही नहीं करती थी, और कॉम्पिटिशन नहीं था। ठीक है, इंपोर्ट्स प्रोटेक्शन कैसे करते थे? टैरिफ से और कोटा से। टैरिफ का मतलब टैक्सेस होता है, कोटास का मतलब क्वांटिटी सीलिंग्स होता है।
इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन की क्या ज़रूरत थी, क्यों करा? एक तो हम प्रोटेक्ट करना चाहते थे अपनी डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज को ताकि कंपटीशन ना हो, और restriction on import was necessary. हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व नहीं था, उसके लिए भी ये रेस्ट्रिक्शन ज़रूरी था। अप्रेजल में एक बार अगर आप चेक कर लो तो लिखा हुआ है GDP contributed by industrial sector काफ़ी डेवलप हो गया, जो जीडीपी था वो बढ़ा इंडस्ट्रियल सेक्टर का, इंडस्ट्री का शेयर भी काफ़ी डेवलप हुआ, 6% एनुअल ग्रोथ रेट से इंडस्ट्री बढ़ रही थी। और इंडियन इंडस्ट्री अब रेस्ट्रिक्टेड नहीं थी सिर्फ कॉटन, टेक्सटाइल और जूट में, अब काफ़ी ज़्यादा और इंडस्ट्री भी आ चुकी थी, डाइवर्सिफिकेशन हो गई थी। अब आ रहा है बेटा इकोनॉमिक रिफॉर्म्स, जिसके अंदर तीन चीज़ें आती हैं, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन। एक्चुअल में हुआ क्या था, हमारे देश को लोन की ज़रूरत पड़ी क्योंकि हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स बिल्कुल ख़त्म होने वाले थे और लोन लेने के लिए हम कहाँ गए, वर्ल्ड बैंक के पास, आईएमएफ के पास। उन्होंने बोला भैया लोन तो दे देंगे लेकिन आपको हमारी शर्तें माननी पड़ेगी। तो हमारे देश में जो रिफॉर्म्स आए थे वो मजबूरी में आए थे, ठीक है ना। ऐसे ही पाकिस्तान में भी, क्योंकि लोन चाहिए था उनको भी, वहाँ पे भी मजबूरी में आए थे, बट चाइना खुद लेके आया था, ठीक है। वो तो उस चैप्टर में देखेंगे मेनली क्या क्या रीजंस थे क्यों हमें रिफॉर्म्स लाने पड़े। पब्लिक सेक्टर का परफॉर्मेंस खराब था, बीओपी नेगेटिव में जा चुका था, बीओपी आप पढ़ के आए हो, आप जानते हो बीओपी नेगेटिव में चला गया था, इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा हो रहा था, महंगाई बहुत ज़्यादा थी, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स खत्म हो गए थे, कर्जे बहुत ज़्यादा थे, तो पैसे की ज़रूरत थी कैसे भी, ठीक है। क्या क्या चीज़ें आई लिबरलाइजेशन में हम लोगों ने क्या पढ़ना है, लिबरलाइजेशन का मतलब होता है रेस्ट्रिक्शंस हटा देना, फ्रीडम देना। लिबरलाइजेशन का मतलब होता है इजी करना, फ्रीडम प्रोवाइड करना। तो प्राइवेट सेक्टर के ऊपर जो अननेसेसरी रेस्ट्रिक्शंस थी वो सब हटाई गई। प्राइवेटाइजेशन का मतलब होता है ऑनरशिप दे देना, गवर्नमेंट अपने शेयर्स जो उनके पास ऑर्गेनाइजेशंस अच्छी नहीं चल रही होती थी उसको सेल कर देता था प्राइवेट सेक्टर को, उसको हम क्या बोलते हैं, प्राइवेटाइजेशन। ग्लोबलाइजेशन क्या होता है, इंटीग्रेट करना डोमेस्टिक इकोनॉमी को with all the other economies of the world, यानी कि अपनी डोमेस्टिक इकोनॉमी को दूसरी इकोनॉमीज के साथ जोड़ देना ही ग्लोबलाइजेशन होता है। खुलेआम ट्रेड करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, किसी तरीके का कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। Number one, liberalisation, it means removal of entry and growth restrictions on private sector. इसके अंदर पांच रिफॉर्म्स आए थे बच्चों। Financial sector reform, financial sector में सबसे पहले आरबीआई का रोल चेंज करा गया। आरबीआई को बोला गया भैया आप पहले रेगुलेटर थे, अब आप फैसिलिटेटर हो गए। Change in role from regulator to facilitator, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। प्राइवेट बैंक्स बहुत सारे देखने को मिले, लिमिट बढ़ा दी गई फॉरेन इन्वेस्टमेंट की, 51% तक कर दी गई और एक्सपेंशन प्रोसेस आसान कर दिया गया। अब आप इजीली अपने बिजनेस एक्सपेंड कर सकते हो। फॉरेन एक्सचेंज सेक्टर में क्या रिफॉर्म्स आए थे, सबसे पहले डी वैल्यू करा गया था रुपए को, रुपए का वैल्यू कम करा गया था ताकि एक्सपोर्ट बढ़ सके। Then market determination of exchange rate, अब बाद में सारा जो एक्सचेंज रेट सेट होगा वो मार्केट से होगा, यानी हम फिक्स से फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट की तरफ मूव कर गए थे। इंडस्ट्रियल सेक्टर रिफॉर्म्स क्या क्या आए, इंडस्ट्रियल लाइसेंसिंग वो कम करा गया, 17 से 3 इंडस्ट्रीज कर दी गई, आईपीआर में 17 थी ना, बस 3 कर दी गई। पब्लिक सेक्टर का रोल कम कर दिया गया और स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज का रिजर्वेशन हटा दिया गया, डी रिजर्वेशन।
टैक्स में क्या क्या चेंजेस आए? रिडक्शन इन टैक्सेस, टैक्सेस कम करेगा, direct as well as indirect, और प्रोसेस सिंप्लीफाई करा गया। अगर हम ट्रेड पॉलिसीज की बात करें तो क्वांटिटेटिव रेस्ट्रिक्शंस, वो जो कोटाज थे वो हटा दिए गए, यानी सीलिंग्स हटा दी गई, एक्सपोर्ट ड्यूटीज हटा दी गई, इंपोर्ट ड्यूटी कम कर दी गई और इंपोर्ट लाइसेंस भी आसान कर दिया गया। प्राइवेटाइजेशन का क्या मतलब होता है? प्राइवेटाइजेशन होता है बहुत सिंपली ट्रांसफर करना ऑनरशिप, मैनेजमेंट और कंट्रोल पब्लिक सेक्टर से प्राइवेट सेक्टर को। पर्पस क्या होता है? फाइनेंशियल डिसिप्लिन इंप्रूव हो, मॉडर्नाइजेशन, नई नई टेक्नोलॉजी आए, नई नई चीज़ें आए। ग्लोबलाइजेशन क्या होता है? एक ऐसी इकोनॉमी बनाना जो बॉर्डरलेस हो, एक ऐसा वर्ल्ड बनाना जो बॉर्डरलेस हो, हर देश में आसानी से व्यापार हो पाए, पैसे का लेन देन हो पाए, उसी को हम ग्लोबलाइजेशन बोलते हैं। To create a borderless world, it means integrating the economy with the economies of the world. क्या क्या फायदे होते हैं? ग्लोबल मार्केट्स तक जा सकते हो, अच्छी टेक्नोलॉजी ले सकते हो, ग्रोथ और डेवलपमेंट हो सकता है। नेगेटिव क्या क्या होते हैं? डेवलप्ड नेशन को ज़्यादा फायदा होता है, लोगों का वेलफेयर इससे कॉम्प्रोमाइज़ होता है और इकोनॉमिक डिस्पैरिटीज बढ़ाता है। डिस्पैरिटीज मतलब डिफरेंसेस। आउटसोर्सिंग क्या होता है बच्चों? आउटसोर्सिंग होता है जब हम अपने नॉन कोर एक्टिविटीज़ किसी बाहर वालों से कराते हैं तो उसको आउटसोर्सिंग बोलते हैं। जैसे हमारे देश में बहुत सारा इंश्योरेंस का काम हमारे देश में होता है, IT का काम बहुत सारा हमारे देश में होता है जो हम अदर देशों के लिए करते हैं, उनके पास नहीं है स्किल्ड लेबर, वो हमें दे देते हैं, हम लोग कर देते हैं, तो उसको हम आउटसोर्सिंग बोलते हैं। आउटसोर्सिंग का मतलब contracting out some activities to third parties which were earlier perform by the organisations. India have become a popular destination for MNCs because of हमारे यहाँ क्योंकि वेज रेट कम है और स्किल्ड लेबर है। हमें क्या क्या मिला है? Call centres, accountancy, banking, music, ये सब हम कर रहे हैं। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन बच्चों बस डेट्स याद रख लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट गैट 1948 में आया था, 23 कंट्रीज इसके मेंबर थे। डब्ल्यूटीओ इसका सक्सेसर बन गया बाद में 1955 में। इसको ठीक करेंगे बेटा, 1955 नहीं 1995। डब्ल्यूटीओ की जो डेट है वो है 1995, ठीक है, 1948 के बाद 1995, ओके, विद 164 कंट्रीज। क्या क्या फंक्शंस थे? इंटरनेशनल ट्रेड इंप्रूव करना, एक रूल बेस्ड सिस्टम बनाना ताकि ट्रेडिंग अच्छी हो पाए, व्यापार अच्छा हो पाए, ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन करना और एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना। एलपीजी के क्या मेरिट्स और क्या डीमेरिट्स रहे? एक वाइब्रेंट इकोनॉमी देखने को मिला, यानी जिसमें ग्रोथ है, प्राइवेट सेक्टर से काफ़ी इन्वेस्टमेंट देखने को मिला, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन को एक पुश मिला, फॉरेन एक्सचेंज बढ़ने लगा, तो काफ़ी बेनिफिट हुए। डीमेरिट्स क्या क्या हुए? एग्रीकल्चर पे कोई ध्यान नहीं दिया गया इन पॉलिसीज के अंदर, और हमारा देश एग्रेरियन देश था तो इस पर ध्यान नहीं दिया गया। ग्रोथ प्रोसेस सिर्फ अर्बन एरियाज तक सीमित होकर रह गया, रूरल एरियाज तक नहीं पहुंचा। कॉलोनियलिज्म आज भी वही है, यानी कि अभी भी ऐसा लगता है कि दो ग्रुप्स हैं, एक रिच का और एक पुअर का, वैसे का वैसा चल रहा है। कंज्यूमरिज्म स्प्रेड हुआ, यानी कस्टमर्स काफ़ी ज़्यादा डिमांड करने लगे, कंपटीशन बहुत ज़्यादा अधिक हो गया, जिससे हमारे छोटे-छोटे बिजनेसेस खत्म हो गए। और ग्रोथ प्रोसेस काफ़ी लोप साइडेड है, यानी वन साइडेड है। ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन आ जाता है बच्चों नेक्स्ट। ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन में सबसे पहला टॉपिक आता है ह्यूमन कैपिटल क्या है। जितना भी स्किल और एक्सपर्टीज एक नेशन में लोगों का होता है उसको हम ह्यूमन कैपिटल बोलते हैं। जब वो स्किल एक्सपर्टीज इंप्रूव होता है हर साल तो उसको हम ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन बोलते हैं। Human capital formation refers to a process of adding to the stock of human capital over time. किस किस चीज़ से क्या क्या सोर्सेज हैं जिससे बेहतर हो सकता है? खर्चा होना चाहिए पढ़ाई पे, एक्सपेंडिचर ऑन एजुकेशन।
तीन एक्सपेंडिचर है, एजुकेशन, हेल्थ, इंफॉर्मेशन। हेल्थ पे खर्चा होना चाहिए प्रॉपर, यानी कि एक हेल्दी माइंड एक हेल्दी बॉडी में ही रहता है, तो हेल्थ के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं। इन्फॉर्मेशन पे खर्चा होना चाहिए, यानी कि अच्छी चीज़ों पे, आप न्यूज़पेपर्स पे, मैगजीन्स पे खर्चा करो, काउंसलिंग सेशंस पे खर्चा करो, तो इन्फॉर्मेशन पे खर्चा करोगे तो अच्छा ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन होगा। Training, on the job training की बहुत महत्वता है, यानी कि जब भी ट्रेनिंग मिलेगी लोगों को ऑन the job तो सीखेंगे, लर्निंग वाइल डूइंग, और ग्रो करेंगे अपनी स्किल्स को। एडल्ट्स के लिए भी स्टडी प्रोग्राम्स अगर होंगे तो हमारे देश में बहुत सारे एडल्ट्स भी कंट्रीब्यूट करेंगे ग्रोथ में। और माइग्रेशन, जब आप एक जगह से दूसरी जगह जाते हो, माइग्रेट करते हो, बाहर जाते हो, तो नई चीज़ें सीखते हो ना, वो इसीलिए यहाँ पे माइग्रेशन भी एक एलिमेंट है। अब इससे क्या-क्या फ़ायदे होते हैं ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन से, क्या-क्या रोल ये प्ले करता है। एक तो लोगों का इमोशनल और मटेरियल एनवायरनमेंट दोनों बदल देता है, लोगों का माइंडसेट और लोगों के आसपास के रिसोर्सेज दोनों चेंज हो जाते हैं। प्रोडक्टिविटी बढ़ती है फिजिकल कैपिटल की, यानी एक स्किल्ड इंसान मशीनों को ज़्यादा अच्छे से हैंडल कर पाएगा रादर देन अनस्किल्ड। प्रोडक्टिविटी बढ़ती है, इनोवेशन इंप्रूव होता है और पार्टिसिपेशन और इक्वालिटी अच्छी होती है। ठीक है जी। क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ रही थी? एक तो जनसंख्या बहुत ज़्यादा है, ब्रेन ड्रेन हो रहा था, हमारा जो पढ़े लिखे लोग हैं वो बाहर चले जाते हैं, मैन पावर प्लानिंग नहीं है हमारे देश में प्रॉपर, और अकेडमिक स्टैंडर्ड्स भी खराब है। रूरल डेवलपमेंट की बात करते हैं। रूरल एरियाज के डेवलपमेंट को, रूरल एरियाज के लिए जो प्लान बनाया जाता है डेवलपमेंट के लिए, उसी को हम रूरल डेवलपमेंट बोलते हैं। रूरल एरियाज में दो मेजर प्रॉब्लम्स थी, एक को हम बोलते हैं लिंगरिंग चैलेंजेस, एक को हम बोलते हैं एमर्जिंग चैलेंजेस। लिंगरिंग में दो प्रॉब्लम्स हैं, rural credit, rural marketing. Emerging में ऑर्गेनिक फार्मिंग और options for livelihood outside agriculture. सबसे पहले क्रेडिट की बात करते हैं तो क्रेडिट तीन प्रकार का होता है, short term, medium term, long term. अगर आपको पैसा चाहिए 12 महीने तक के लिए उसको शॉर्ट टर्म बोलते हैं, एक साल से पाँच साल उसको मीडियम टर्म बोलते हैं, पाँच से बीस साल उसको लॉन्ग टर्म बोलते हैं। ठीक है, बेसिक चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। कहाँ कहाँ से मिलते हैं? कुछ इंस्टीट्यूशनल सोर्सेज होते हैं, कुछ नॉन इंस्टीट्यूशनल होते हैं। इंस्टीट्यूशनल में बच्चों सबसे पहले कोऑपरेटिव क्रेडिट सोसाइटीज़ जो आपको पैसा प्रोवाइड करती है। दूसरा लैंड डेवलपमेंट बैंक्स, ये मैंने आपको बताए थे, एल डी बीज और R R Bs, regional rural banks और लैंड डेवलपमेंट बैंक्स, ये डोमेस्टिक लेवल पे अलग-अलग बनाए जाते हैं। ठीक है, जैसे कि पंजाब ग्रामीण बैंक, इस तरीके के कई सारे बैंक्स हैं। Commercial bank, commercial bank S B I हो गया, आर आर बीज हो गया, government NABARD, NABARD national bank for agriculture rural development, ये तो एपेक्स बॉडी है एग्रीकल्चर क्रेडिट के लिए। उसके बाद self help groups, self help groups इसको हम माइक्रो फाइनेंस भी बोलते हैं। इसमें खुद ही कुछ मेंबर्स आते हैं, आपस में अपने रिसोर्सेज को पूल करते हैं, फिर उसको लोन देते हैं काफ़ी रीजनेबल रेट पे, उसको हम सेल्फ हेल्प ग्रुप्स बोलते हैं। नॉन इंस्टीट्यूशनल में मनी लेंडर्स आ जाते हैं, रिलेटिव्स आ जाते हैं, ट्रेडर्स आ जाते हैं, ये सब वो हैं जो इंस्टीट्यूशंस नहीं हैं। फिर बात करें एग्रीकल्चर मार्केटिंग की, तो एग्रीकल्चर मार्केटिंग बच्चों G P G P S S, सबसे पहले गैदर करो प्रोड्यूस को, फिर प्रोसेस करो, उसके बाद फिर ग्रेडिंग करो, फिर उसके बाद पैकिंग करो, उसके बाद स्टोर करो एंड then cell करो। ये छः प्रोसेस हैं जो छः चैलेंजेस भी हैं हमारे पास एग्रीकल्चर मार्केटिंग में। उसके बाद गवर्नमेंट ने क्या करा, मार्केटिंग को इंप्रूव करने के लिए रूल्स और रेगुलेशंस बनाए मार्केट में, एमएसपी पॉलिसी लेके आया ताकि फार्मर को उसकी फसल का अच्छा पैसा मिल पाए, कोऑपरेटिव सोसाइटीज डेवलप करी ताकि पैसा मिल पाए, लोन्स मिल पाए, इंफॉर्मेशन डिसेमिनेशन, ये डिसेमिनेशन है यानी जागरूक करा लोगों को, इन्फॉर्मेशन फैलाई ताकि फार्मर को पता हो कि उसके पास क्या क्या ऑप्शंस हैं, क्या क्या राइट्स हैं। Provision for ware housing, storage के लिए वेयर हाउसेस प्रोवाइड करेगा गवर्नमेंट के द्वारा, एंड ट्रांसपोर्ट सस्ता दिया गया। इसके बाद एमर्जिंग चैलेंजेस में हमारे पास एम्प्लॉयमेंट आउटसाइड एग्रीकल्चर क्या क्या ऑप्शंस हैं, एनिमल हस्बेंड्री यानी लाइव स्टॉक आ गया, फिशरीज आ गया, हॉर्टिकल्चर जिसके अंदर हम लोग फ्रूट्स की खेती करते हैं, हम लोग फ्लावर्स की खेती करते हैं, कॉटेज एंड हाउस होल्ड जो छोटी मोटी हमारे यहाँ हैंडलूम इंडस्ट्रीज हैं, उसके साथ साथ डाइंग, वीविंग, स्टिचिंग, ये सब है ना हमारे देश में, ये सब इसमें आ जाती हैं। अब आता है हमारे पास इसके अंदर एक टॉपिक रह गया बच्चों, ऑर्गेनिक फार्मिंग। ऑर्गेनिक फार्मिंग मैंने आपको बता दिया, हम लोग को नेचुरल केमिकल फर्टिलाइजर्स को छोड़ना है और नेचुरल फर्टिलाइजर्स यूज़ करने हैं, जिसमें हम एनिमल वेस्ट, कंप्यो, कंपोस्ट, मैन्योर्स उसको यूज़ करते हैं फार्मिंग के लिए। मतलब कि केमिकल कुछ यूज़ नहीं होगा, पेट्रोलियम बेस्ड प्रोडक्ट कुछ यूज़ नहीं होंगे, सारे के सारे सिर्फ और सिर्फ नेचुरल कंपोस्ट और नेचुरल मैन्योर्स ही यूज़ होंगे फार्मिंग के लिए। इससे क्या होता है, एक तो हेल्दी खाना मिलता है, टेस्टी खाना मिलता है, इसके अलावा जो सॉइल है उसकी फर्टिलिटी बहुत अच्छी रहती है, ये ऑर्गेनिक फार्मिंग में सारा आ जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास अब एम्प्लॉयमेंट। एम्प्लॉयमेंट में क्या क्या चीज़ें आती हैं बच्चों? सबसे पहले वर्कर कौन होता है? कोई भी इंसान इकोनॉमिक एक्टिविटी कर रहा है उसको हम क्या बोलते हैं? वर्कर बोलते हैं। कोई भी इंसान हो, डॉक्टर वो भी वर्कर, चार्टर्ड अकाउंटेंट वो भी वर्कर, मैं भी एक वर्कर, टीचर भी एक वर्कर, हम सब वर्कर्स हैं। इसके बाद वर्कर्स कितने प्रकार के होते हैं हमारे पास? दो प्रकार के होते हैं। कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, बट उससे पहले चलो यही पढ़ लेते हैं। लेबर सप्लाई, लेबर फोर्स और वर्क फोर्स। लेबर सप्लाई क्या होता है कि मैं कितना लेबर सप्लाई करूंगा corresponding to a wage rate. इसमें वेज रेट बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं बोलूंगा भैया कितना पैसे दोगे, इसके बदले इतनी ही लेबर दूंगा, उसको हम लेबर सप्लाई बोलते हैं। लेबर फोर्स क्या होता है, मैं विलिंग भी हूँ, एबल भी हूँ और मैं काम कर भी रहा हूँ, दोनों लोग आ जाते हैं इसके अंदर, जो एक्चुअल में काम कर भी रहे हैं और जो विलिंग भी है, सबको जोड़ दो तो वो बन जाता है लेबर फोर्स। वर्क फोर्स होता है जो एक्चुअल में काम कर रहे हैं, ठीक है ना, जो एक्चुअल में काम कर रहे हैं वो वर्क फोर्स है। Worker population ratio, worker upon population into hundred. Table की कोई जरूरत नहीं है आपको फिलहाल। अब देखो हमारे पास वर्कर्स कितने प्रकार के होते हैं। वर्कर्स हमारे पास होते हैं दो प्रकार के, एक होते हैं सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर्स, एक होते हैं हायर्ड वर्कर्स। ये वर्कर्स ही हैं, दो प्रकार के होते हैं, एक सेल्फ एम्प्लॉयड एक हायर्ड। जो अपने लिए खुद के लिए काम कर रहे हैं, खुद के अपने बॉस हैं, वो सेल्फ एम्प्लॉयड। जो किसी और के लिए काम कर रहे हैं वो हायर्ड है। हायर्ड में दो होते हैं, रेगुलर और कैजुअल। रेगुलर वो हैं जिनको परमानेंट वेजेस पे रखा गया है, परमानेंट सैलरी पे रखा गया है, उनको सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स भी मिलते हैं, उनको अदर बेनिफिट्स भी मिलते हैं, वो परमानेंट है। और कैजुअल कौन से होते हैं हमारे पास? ये कैजुअल होते हैं जिनको डेली वेजर्स हैं, ये लोग कभी काम मिल गया कभी नहीं मिल गया, ये वो लोग हैं, इनको कोई सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट नहीं होता, ठीक है। देखो कैजुअल कौन है, डेली वेजर्स, रेगुलर कौन है, परमानेंट पेरोल पे, उनको कोई बेनिफिट नहीं है, उनको सारे बेनिफिट्स हैं। डन। उसके बाद एम्प्लॉयमेंट की अगर हम बात करें तो इस तरीके से हमारे पास एम्प्लॉयमेंट देखने को मिलती है। मेल्स में सबसे ज़्यादा सेल्फ एम्प्लॉयड है, उसके बाद कैजुअल है, उसके बाद रेगुलर सबसे कम है, रेगुलर वर्कर सबसे कम है। और फीमेल में अगर देखा जाए तो वही सेल्फ एम्प्लॉयड सबसे ज़्यादा, then casual and then regular.
इसके बाद बच्चों और आगे अगर हम चलें तो हमारे पास कुछ टॉपिक्स आ रहे हैं, जैसे जॉबलेस ग्रोथ, कैजुअलाइजेशन, इनफॉर्मलाइजेशन, ये इंपॉर्टेंट है। जॉबलेस ग्रोथ क्या होता है? जब किसी भी इकोनॉमी में ग्रोथ हो रही है, जीडीपी बढ़ रहा है लेकिन जॉब्स नहीं है। ग्रोथ हो रही है, जीडीपी बढ़ रहा है लेकिन जॉब्स नहीं है, इसका क्या मतलब है सर? इसका मतलब है, बहुत सिंपल सी बात है कि टेक्नोलॉजी की वजह से प्रोडक्शन हो रहा है, बढ़िया जीडीपी बढ़ रहा है, लेकिन हम लोग यूज़ कर रहे हैं नए नए टूल्स, टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे हैं, लोगों की जॉब्स जा रही हैं, इसको हम बोलते हैं जॉबलेस ग्रोथ। कैजुअलाइजेशन क्या होता है? जब किसी भी इकोनॉमी में कैजुअल वर्कर बढ़ रहे होते हैं और रेगुलर वर्कर कम हो रहे होते हैं। अभी पढ़ के आए ना कैजुअल और रेगुलर, कैजुअल वर्कर्स बढ़ रहे हैं, रेगुलर कम हो रहे हैं, इसको हम कैजुअलाइजेशन बोलते हैं। इनफॉर्मलाइजेशन क्या होता है? जब इनफॉर्मल वर्कर बढ़ रहे हैं और फॉर्मल कम हो रहे हैं। सर फॉर्मल कौन से होते हैं? फॉर्मल एक तो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज होते हैं और प्राइवेट इंस्टीट्यूशन जिसमें दस या दस से ज़्यादा लोग काम करते हैं उसको फॉर्मल बोलते हैं। इनफॉर्मल जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस में है, जो प्राइवेट सेक्टर में है और जहाँ पे एक ऑर्गेनाइजेशन में दस से कम लोग हैं, तो अगर इनफॉर्मल सेक्टर ग्रो कर रहा है उसको हम इनफॉर्मलाइजेशन बोलते हैं। ठीक है, एम्प्लॉयमेंट ये मैंने आपको बता दिया सारा, फॉर्मल सेक्टर इनफॉर्मल सेक्टर बता दिया। फॉर्मल को ऑर्गेनाइज्ड बोलते हैं, इनफॉर्मल को अनऑर्गेनाइज्ड बोलते हैं। सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स फॉर्मल को मिलते हैं, इनफॉर्मल को नहीं मिलते। इसके बाद अनएम्प्लॉयमेंट कितने प्रकार की है? रूरल अर्बन। रूरल में डिस्गाइज्ड और सीजनल। डिस्गाइज्ड होती है जब एक से ज़्यादा, ज़रूरत से ज़्यादा लोग काम कर रहे होते हैं, उसको हम डिस्गाइज्ड बोलते हैं। सीजनल होता है कि एक सीजन में एम्प्लॉयड, दूसरे सीजन में अनएम्प्लॉयड, वो सीजनल होता है। एग्रीकल्चर सीजनल है इसलिए इसमें आता है। अर्बन में इंडस्ट्रियल, जो लोग इंडस्ट्री में काम करना चाहते हैं बट उनको काम नहीं मिल पा रहा, स्किल्स ना होने की वजह से या जॉब्स ना होने की वजह से, उनको इंडस्ट्रियल बोलते हैं। एजुकेटेड जो पढ़े लिखे पढ़े लिखे हैं, डिग्री है लेकिन काम नहीं आता, स्किल्स की कमी है, उनको हम एजुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट बोलते हैं। इसके अलावा कुछ और अनएम्प्लॉयमेंट है। ओपन, ओपन का मतलब एक जनरल अनएम्प्लॉयमेंट। स्ट्रक्चरल, जब इकोनॉमी में डिमांड किसी और तरीके की स्किल की है और लेबर किसी और तरीके की है, उसको हम स्ट्रक्चरल बोलते हैं। अंडर एम्प्लॉयमेंट, ज़रूरत से कम काम मिल रहा है, आप आठ घंटा काम कर सकते हो बट काम मिल रहा है चार घंटे का, आप अंडर एम्प्लॉयड हो। Frictional, time gap between two jobs, एक जॉब छोड़ के दूसरा पकड़ा, उसको हम फ्रिक्शनल बोलते हैं, बीच में जो गैप आया। साइक्लिकल, जब इकोनॉमी में बूम है, जॉब्स बहुत अच्छी हैं, तब तो सबको काम है, जब डिप्रेशन आया, रिसेशन आया, इकोनॉमी डूब गई, तो सबकी जॉब्स चली जाएंगी, वो आप साइक्लिकल अनएम्प्लॉयमेंट का शिकार हो जाओगे। कॉजेज ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयमेंट क्यों है? जनसंख्या बहुत ज़्यादा है, ये आप खुद लिख सकते हो। इकोनॉमी में ग्रोथ नहीं है, अगर एग्रीकल्चर में जाए तो इरिगेशन नहीं है, एग्रीकल्चर एक सीजनल ऑक्यूपेशन है, जॉइंट फैमिली सिस्टम की वजह से डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट देखने को मिलता है। Limited mobility of labour, labour move नहीं करती हमारे देश में। अनएम्प्लॉयमेंट कैसे ठीक हो सकता है? प्रोडक्शन बढ़ाओ, प्रोडक्टिविटी बढ़ाओ, एजुकेशन में रिफॉर्म्स लेके आओ, सिस्टम चेंज करो, टेक्निक्स लेके आओ प्रोडक्शन की अच्छी, एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम्स लेके आओ, जैसे सरकार लेके आ रहा है, स्टार्टअप्स लेके आ रहा है, मेक इन इंडिया लेके आ रहा है, कितने सारे प्रोग्राम्स ला रहा है। मैन पावर प्लानिंग करो प्रॉपर, ठीक है जी। इसके बाद गवर्नमेंट की बहुत सारी स्किल्स हैं, ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। गवर्नमेंट ने बहुत सारे इनिशिएटिव्स लिए हैं एम्प्लॉयमेंट को इंप्रूव करने के लिए, जैसे डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट देती है सरकार, आ, लोगों को जॉब्स देती है, इनडायरेक्ट भी देती है। अगर गवर्नमेंट प्राइवेट सेक्टर से सामान खरीद रहा है तो इनडायरेक्टली काम दे रहा है ना उनको, ठीक है। उसके अलावा गवर्नमेंट की बहुत सारी योजनाएं हैं, जैसे employment generation programmes, national rural employment guarantee act 2005, ये याद रखना 2005 आ सकता है, प्राइम मिनिस्टर रोजगार योजना, ठीक है। इसके बाद कुछ नए नए स्किल्स हैं, skill India, make in India, startup, ये सब स्कीम्स है गवर्नमेंट की जो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन में हेल्प कर रही हैं। इसके बाद बच्चों हमारे पास आता है एनवायरनमेंट एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट। बड़ा ही आसान सरल सा चैप्टर, इसके अंदर कुछ है ही नहीं यार। एनवायरनमेंट क्या होता है? एनवायरनमेंट सम टोटल होता है दो एलिमेंट्स का, बायोटिक और एबायोटिक का। बायोटिक में सारे लिविंग आ जाते हैं, एबायोटिक में सारे नॉन लिविंग आ जाते हैं। इसके बाद हमारे पास फंक्शंस क्या है? एनवायरनमेंट रिसोर्सेज देता है आपको, रिसोर्सेज दोनों देता है, रिन्यूएबल और non renewable. Environment waste assimilate करता है। जब हम वेस्ट की बात करते हैं तो वेस्ट कहाँ चला जाता है? एब्जॉर्ब हो जाता है। कितना एब्जॉर्ब कर सकता है एनवायरनमेंट? जितनी उसकी एब्जॉर्प्टिव कैपेसिटी होगी। एब्जॉर्प्टिव कैपेसिटी क्या होता है? The capacity of the environment to absorb the waste, इसको एब्जॉर्प्टिव कैपेसिटी बोलते हैं। यहीं से एक क्वेश्चन आ सकता है कि what is carrying capacity. Carrying capacity क्या होता है? कैरिंग कैपेसिटी हम बोलते हैं कि वो कैपेसिटी या एनवायरनमेंट का एक वो पावर जिसमें ये बोलते हैं हम लोग कि ऐसा होना चाहिए कि जो रीजनरेशन का रेट है वो हमेशा ज़्यादा होना चाहिए एक्सट्रैक्शन के रेट से। मतलब कि सपोज कोयला आप 10 साल में निकालते हो लेकिन बनता वो 15 साल में है, तो ये गलत है। ऐसा होना चाहिए कि 15 में बन रहा है और आप 20 में निकाल रहे हो, यानी जो रीजनरेशन है वो ज़्यादा होना चाहिए और एक्सट्रैक्शन कम होना चाहिए। बट हमारे देश में क्या हो रहा है, एक्सट्रैक्शन ज़्यादा हो रहा है, रीजनरेशन कम हो रहा है, इसको हम कैरिंग कैपेसिटी बोलते हैं। ठीक है, एनवायरनमेंट सस्टेन्स लाइफ, लाइफस्टाइल अच्छा करने में हेल्प करता है और क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूव करता है। प्रॉब्लम्स क्या आ रही हैं? एक प्रॉब्लम पॉल्यूशन की है, एयर पॉल्यूशन हवा में, वाटर पॉल्यूशन पानी में, नॉइज पॉल्यूशन ईयर्स में, ये आपको पता है। Excessive exploitation of resources, natural resources का एक्सप्लॉइटेशन हो रहा है, जैसे कि पेड़ कट रहे हैं, डिफॉरेस्टेशन, ठीक है, सॉइल की फर्टिलिटी चली गई, ये आपको पता होना चाहिए, सॉइल इरोजन है ना, ओजोन लेयर डिप्लीशन, ये सब इसके अंदर आ जाता है, ग्लोबल वार्मिंग, सही, ये सब चैलेंजेस हैं और ये सब एनवायरमेंटल क्राइसिस की तरफ हमें लेके जा रहे हैं। पॉल्यूशन क्या होता है? वो एक्टिविटीज़ प्रोडक्शन कंजम्पशन की जिससे प्योरिटी ऑफ एयर वाटर खराब होती हैं, ठीक है। एयर पॉल्यूशन आप सब जानते हो, मुझे नहीं लगता इस पर हमें ज़्यादा समय लगाने की ज़रूरत है। पॉइजनस गैसेस की वजह से, स्मोक की वजह से एयर पॉल्यूशन। वाटर में जो हम फर्टिलाइजर्स वगैरह डाल देते हैं उसकी वजह से water pollution. Noise pollution excessive जो हम साउंड्स क्रिएट करते हैं उसकी वजह से। उसके बाद डिग्रेडेशन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज में डिफॉरेस्टेशन और डिग्रेडेशन ऑफ लैंड। डिफॉरेस्टेशन क्या होता है? पेड़ कटना। पेड़ को बचाने के लिए हमारे देश में बहुत सारी योजनाएं शुरू से चली हैं, जिसका एक बहुत इंपॉर्टेंट एग्जांपल है चिपको मूवमेंट, जो आप यहाँ पे लिख के आ सकते हो। चिपको मूवमेंट में क्या हुआ था, पेड़ से चिपक के खड़े हो गए थे लोग कि पेड़ नहीं कटने चाहिए, है ना। और डिग्रेडेशन ऑफ लैंड क्या होता है, जब लैंड की क्वालिटी खराब हो जाती है, डिग्रेड हो जाती है, उसको हम डिग्रेडेशन ऑफ लैंड बोलते हैं। डिफॉरेस्टेशन हो क्यों रहा है? डिमांड पूरी करने के लिए, अर्बनाइजेशन की वजह से और मल्टीपर्पज रिवर प्रोजेक्ट्स की वजह से, जो रिवर्स निकाल रहे हैं उनकी वजह से हो रहा है। डिग्रेडेशन में हम लोग मेनली क्या बोलते हैं, सॉइल इरोजन। सॉइल इरोजन क्या होता है, जब अपर सॉइल इरोड हो जाती है यानी खराब हो जाती है, उसको हम सॉइल इरोजन बोलते हैं।
एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन के क्या क्या कॉजेज थे, वही वापस से वही सब, population, poverty, urbanisation, insecticide, pesticide बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है, ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स बहुत ज़्यादा हो गया है और इंडस्ट्रियलाइजेशन। ग्लोबल वार्मिंग क्या होता है बच्चों? ग्लोबल वार्मिंग और ओजोन डिप्लीशन, इसका पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन आ सकता है, इनकी इमेजेस ज़रूर गूगल से देख के चले जाना। ग्लोबल वार्मिंग क्या है हमारे पास? जब बहुत ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ रहा होता है अर्थ का, तो ग्लोबल वार्मिंग हम उसको बोलते हैं। ये पॉल्यूशन की वजह से होता है। जब बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन होगा तो हीट जनरेट होगी, तो उसको हम क्या बोल देते हैं? Global warming. इससे क्या हो रहा है, जो ग्लेशियर्स हैं वो मेल्ट हो रहे हैं, उसकी वजह से बहुत ज़्यादा बाढ़ बाढ़ हमें देखने को मिल रही है, पानी पानी हुआ पड़ा है, सारा सिस्टम ऊपर नीचे हो गया है, डिस्टर्ब हो गया है। Global warming is the observed and projected increase in the average temperature of earth atmosphere and oceans. ठीक है, इससे हो क्या रहा है, आइस मेल्ट हो रही है पूरे वर्ल्ड में, हरिकेन्स और अदर ट्रॉपिकल स्टॉर्म्स देखने को मिल रहे हैं और बहुत सारी स्पीसीज जैसे पोलर बियर वगैरह जो आइस में ही रहते थे वो देखने को मिलते ही नहीं है अब। ओजोन डिप्लीशन आप सब जानते हो, ओजोन लेयर जो है जो हमारी, जो हमें अल्ट्रावायलेट रेस से बचाती है वो खत्म होती जा रही है, इसी को हम ओजोन डिप्लीशन बोलते हैं। ओजोन डिप्लीशन क्यों हो रहा है? क्योंकि हाई लेवल ऑफ क्लोरीन और ब्रोमीन कंपाउंड बढ़ गए हैं हमारे स्ट्रेटोस्फेयर में। ये आते कहाँ से हैं? क्लोरोफ्लोरोकार्बन से आते हैं, जो कहाँ देखने को मिलते हैं हमें? कूलिंग सब्सटेंसेज में, एसी में, रेफ्रिजरेटर में या फायर एक्सटिंग्विशर्स में। तो इससे बहुत दिक्कत है। ओजोन डिप्लीशन से क्या होगा? यूवी रेडिएशन आ जाएंगी, कैंसर देखने को मिलेगा, बहुत सारी टेरेस्ट्रियल प्लांट्स खत्म हो जाएंगे, ये सब प्रॉब्लम्स देखने को मिलेंगी। कैसे बचा सकते हैं हम एनवायरनमेंट को? जनसंख्या नियंत्रण करो सबसे पहले तो, पॉपुलेशन कंट्रोल करो, फिर पॉल्यूशन कंट्रोल करो, सोशल अवेयरनेस लेके आओ, पेड़ लगाओ, ये सब चीज़ें इसके अंदर आ जाती हैं। एनवायरमेंटल क्राइसिस के क्या कारण है, ये सब हमने डिस्कस कर लिए। अब इंडियाज एनवायरनमेंट को क्या क्या चैलेंजेस हैं, यही सारे इश्यूज हैं, land degradation, degradation of forest, soil erosion, biodiversity loss, air pollution. Sustainable development क्या होता है बच्चों? सस्टेनेबल डेवलपमेंट होता है कि आपको रिसोर्सेज को इस तरीके से यूज़ करना है कि आप भी यूज़ कर लो और आने वाली जनरेशन भी यूज़ कर लें, इसको हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट बोलते हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट की फीचर्स क्या है? रियल पर कैपिटा इनकम बढ़ना चाहिए, यानी अवेलेबिलिटी ऑफ रिसोर्सेज बढ़नी चाहिए। नेचुरल रिसोर्सेज को रेशनल तरीके से यूज़ करो, अच्छे तरीके से यूज़ करो, पॉल्यूशन को कंट्रोल करो, ये सब इसके फीचर्स हैं और कैसे कर सकते हैं ये इनकी स्ट्रैटेजीज हैं। ये मैंने आपको सारी पढ़ाई थी, एक बार वापस से बहुत अच्छे से देख लो। Non conventional sources of energy को यूज़ करो, यानी वही सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी को यूज़ करो, क्लीनर फ्यूल सीएनजी, एलपीजी को यूज़ करो, मिनी हाइडल प्लांट, छोटे छोटे हाइडल प्लांट्स लगाओ एनर्जी के, एनर्जी बनाने के लिए, ट्रेडिशनल नॉलेजेस और प्रैक्टिसेस को यूज़ करो, बायो कंपोस्ट को यूज़ करो, बायो पेस्ट को यूज़ कंट्रोल करो। तो ये सारी चीज़ें हैं हमारे पास जो मदद करेंगी हमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट में। लास्ट चैप्टर आता है बच्चों हमारे पास the comparative experience, that is India, China and Pakistan. इसके अंदर अगर हम बात करें तो इंडिया और पाकिस्तान इंडिपेंडेंट हुए थे 1947 में और चाइना सेटअप हुआ 1949 में। ये ध्यान रखना, इंडिया का पहला प्लान 51 में आया था, चाइना का 53 में, पाकिस्तान का 56 में। चाइना का बैकग्राउंड देखो, 1949 में स्टैब्लिश हुआ, ओल्डेस्ट सिविलाइजेशन इसको बोलते हैं, वन पार्टी रूल सिस्टम चलता है जिसको हम कम्युनिस्ट सिस्टम भी बोलते हैं, मैंडरिन इनकी ऑफिशियल लैंग्वेज है। चाइना की पॉलिसी सबसे पहले जीएलएफ 1958, याद रखना माओ लेके आया था।
जिसके अंदर इसने बोला था कि छलांग लगाएँगे, प्रोडक्शन करो, हर अपने बैकयार्ड्स में इंडस्ट्रीज लगाओ, हर घर में इंडस्ट्री लगी होनी चाहिए, इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, जी एल एफ कैंपेन। ठीक है, G L F campaign initiated by Mao with the aim of transforming agrarian economy into modern economy. लोगों को एनकरेज करा गया था कि अपने बैकयार्ड में इंडस्ट्रीज लगाओ। 1958 तक 26,000 कम्यून्स बन गए थे। कम्यून्स का मतलब अब कम्युनिटी में फार्मिंग करेंगे, अलग-अलग नहीं करेंगे, एक साथ मिलके करेंगे। तो 26,000 कम्यून्स बन गए थे। उसके बाद बहुत बड़ा सूखा पड़ा एक, चाइना में बहुत प्रॉब्लम आई जिस वजह से 30 मिलियन लोगों की जान भी गई थी। ग्रेट प्रोलेटेरियन कल्चरल रेवोल्यूशन 1965, यहाँ पे अपने कल्चर को बढ़ावा देने के लिए माओ ने ये रेवोल्यूशन लेके आया। इसमें उसने यूथ को अपने साथ रखा और इसके खिलाफ कोई भी बोलता था उसको मार दिया जाता था। अपने कल्चर को ग्रो करने के लिए स्टूडेंट्स वगैरह को लेके आया था और ये रेवोल्यूशन लेके आया था। इंडस्ट्रियल पॉलिसी में जो चाइना में रिफॉर्म्स आए हुए तो दो फेसेस में आए थे, याद रखना। पहले फेस में किस किस में आए थे? एग्रीकल्चर, फॉरेन ट्रेड, इन्वेस्टमेंट में। दूसरे फेस में इंडस्ट्री में आए थे। इसके बाद डुअल प्राइसिंग पॉलिसी, चाइना ये बोलता था कि सबसे पहले जो बेसिक प्राइसेस हैं वो सेट करे जाएँगे गवर्नमेंट के द्वारा, उसके बाद अगर कुछ क्वांटिटीज के बाद आपको सेल करना है तो वो आप मार्केट प्राइसेस पे बेच सकते हो। स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स भी सेटअप करे थे चाइना ने ताकि फॉरेन इन्वेस्टमेंट आ सके उनके पास। पाकिस्तान, जिसको हम बोलते हैं इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, इसने इंडिपेंडेंस लिया 14 अगस्त 1947 में। हम 15 अगस्त, ये 14 अगस्त, ठीक है। फिर बाद में ये 47 नहीं है, ये 71 है। 71 में एक सिविल वॉर हुआ जिसमें पाकिस्तान अलग हो गया और बांग्लादेश अलग हो गया। इसमें से पाकिस्तान की अगर हम इकॉनमी की बात करें तो इकोनॉमिक ग्रोथ बहुत ही कम है, मिलिट्री रूल चलता है और पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी यहाँ पे बहुत ज़्यादा भर भर के है। नेशनल लैंग्वेज इनकी उर्दू है और ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश है। पाकिस्तान में क्या क्या रिफॉर्म्स आए थे? सिमिलर हमारे जैसे रिफॉर्म्स थे इनके पास। ग्रीन रेवोल्यूशन आया था जिससे इनकी काफ़ी ग्रोथ हुई थी, फाइनेंशियल सपोर्ट इन्हें काफ़ी मिला था। 1970s में इन्होंने कैपिटल गुड्स को नेशनलाइज करा था, यानी ग्रो करने की कोशिश करी थी, लेकिन लेट 1970s में डी नेशनलाइज कर दी, यानी प्राइवेट सेक्टर का रोल फिर से बढ़ा दिया। इसके बाद ज़्यादातर ये डिपेंडेंट थे अपनी रेमिटेंसेस के ऊपर, यानी लोन्स के ऊपर, बाकी इनमें ऐसा कुछ बहुत बड़ी चीज़ नहीं थी। 1988 में यहाँ पे रिफॉर्म्स आ गए थे। डेमोग्राफिक इंडिकेटर्स की अगर हम बात करें तो हम लोग देख सकते हैं कि जो पॉपुलेशन है वो इस डेटा के हिसाब से चाइना की सबसे ज़्यादा है, लेटेस्ट डेटा के हिसाब से इंडिया की सबसे ज़्यादा है। Annual growth rate of population Pakistan में सबसे ज़्यादा है और चाइना में सबसे कम है because of their one child policy. Density की बात करें अगर हम तो डेंसिटी इंडिया में सबसे कम है, फिर पाकिस्तान और फिर चाइना। चाइना के लोगों को सबसे ज़्यादा जगह मिलती है रहने के लिए। सेक्स रेशियो सबसे ज़्यादा स्क्यूड इंडिया की है, यानी सबसे ख़राब इंडिया की है। यहाँ पे दुर्भाग्य की बात है कि 1000 मेल्स के कंपैरेटिवली बस 929 फीमेल्स इंडिया में है, चाइना में 941, पाकिस्तान में सबसे अच्छा है 947। तो डिस्क्रिमिनेशन हमारे देश में बहुत ज़्यादा है। फर्टिलिटी रेट सबसे बेटर जो माना जाता है वो हम लोग देखते हैं पाकिस्तान में 3.7, इंडिया में 2.3 और चाइना में 1.6। अर्बनाइजेशन सबसे बेहतर चाइना में हुई है, उसके बाद हमारे पास देखने को मिलता है अर्बनाइजेशन पाकिस्तान में, then India में।
उसके बाद ग्रोथ रेट की बात करें, ये सब डेटा वाले क्वेश्चंस मैंने आपको पढ़ाए थे, पूरे के पूरे डिटेल में पढ़ाए हैं मैंने। जीडीपी की अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे तो देखो चाइना की पहले जीडीपी बहुत ज़बरदस्त थी, लेकिन बाद में काफ़ी गिर गई, उनकी पॉलिसीज़ ख़राब रही। इंडिया ने काफ़ी ग्रो करा जीडीपी के रिस्पेक्ट में और पाकिस्तान तो बहुत ही ख़राब सिक्स पॉइंट थ्री से फोर पॉइंट ज़ीरो पे पहुँच गया है, तो पाकिस्तान की जीडीपी काफ़ी डाउनफॉल पे है। इसके बाद बच्चों सेक्टरल कंट्रीब्यूशन में मैंने आपको बताया था कि इंडिया में 50 परसेंट लोग एग्रीकल्चर में है, लेकिन जीडीपी में सबसे कम कंट्रीब्यूट करता है। चाइना में ऐसा नहीं है। चाइना में अगर आप देखो तो सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन 48 परसेंट सर्विस सेक्टर का है, ज़्यादातर लोग भी सर्विस सेक्टर में है, तो ये इनको अच्छा बनाता है, ये इनकी ग्रोथ के लिए बहुत बड़ा फैक्टर है। इसके बाद बेटा जी वर्कफोर्स की बात करें अगर हम, तो यही सारा इस ग्राफ का एक्सप्लेनेशन लिखा हुआ है, ये मैं आपको दिखा चुका हूँ। ये हमारे पास आते हैं ह्यूमन डेवलपमेंट के इंडिकेटर्स। ह्यूमन डेवलपमेंट में आपको याद रखना है ये दो तो लर्न करके जाना, रैंक और एचडीआई की वैल्यू। इसके अंदर बच्चों आपको याद रखना है कि जो सबसे बेहतर देश है ह्यूमन डेवलपमेंट की रिस्पेक्ट में वो चाइना है, उसके बाद हमारे पास इंडिया है और लास्ट में पाकिस्तान है। ये बहुत सारे इंडिकेटर्स हैं, जैसे रैंक हो गया, लाइफ एक्सपेक्टेंसी हो गया, मीन ईयर्स ऑफ स्कूलिंग हो गया, जीडीपी पर कैपिटा हो गया। ये सब में चाइना सबसे बेहतर था, पाकिस्तान उसके बाद, सॉरी इंडिया उसके बाद और पाकिस्तान सबसे लास्ट में। ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करें तो 1970 तक सबका सेम लेवल था। आखिरी के जो 30 साल हैं यानी 70 के बाद वाले last three decades have taken these countries to different levels. India ने काफ़ी मॉडरेटली परफॉर्म करा है क्योंकि लोग अभी भी एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट है। अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है इंफ्रास्ट्रक्चर का रूरल और अर्बन एरियाज में, और इंडिया को भी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इंप्रूव करना है। पाकिस्तान की इकोनॉमी काफ़ी स्लो है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, रेमिटेंस पे डिपेंड होना, फॉरेनर्स पे डिपेंड होना, फॉरेन ग्रांट्स पे डिपेंड होना, ये इनका मेजर कारण रहा है। पाकिस्तान इंप्रूव करना चाह रहा है लेकिन हो नहीं पा रहा। चाइना में मेजर कंसर्न है ह्यूमन राइट्स। ह्यूमन राइट्स एक उनके लिए बड़ा कंसर्न रहा है, बट ओवरऑल देखा जाए तो चाइना ने काफ़ी अच्छी पॉजिटिव अप्रोच रखी है और ग्रोथ देखने को मिली है। तो गाइस दिस वाज इट. सभी चैप्टर्स मैंने आपको रिवाइज करा दिए, एक बार और indian eco आपने देख ली। आई होप ये वन शॉट आपको हेल्प करेगा फटाफट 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 क्विकली सारी चीज़ें देखने में, और आप फोड़ने वाले हो एग्जाम में, मुझे पूरी उम्मीद है। ऑल द बेस्ट एवरीवन। सब कुछ तुम्हें आता है, सब कुछ तुमने करा है, बस बहुत अच्छे से जाना और फोड़ के आना। All the best.